ये देखिए गाइस, हमारी यम्मी टेस्टी मटर का निमोना। आप मटर आलू की सब्ज़ी भी बोल सकते हैं। देखिए, साधारण मटर आलू की सब्ज़ी आपने लोगों ने बहुत खाई होगी। आप हमारे स्टाइल में या यूपी के स्टाइल में देखिए मटर आलू का निमोना। तो चलिए देखते हैं कि ये कैसे बना है। हेलो एवरीवन, आप सबका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल Chhaya mishra में। गाइस, आज हम बनाने जा रहे हैं मटर का निमोना। तो आप देख सकते हैं ये हमारे कुछ बेसिक इंग्रेडिएंट्स हैं, जो कि तीन मीडियम साइज़ के प्याज, ये चार से पाँच कलियाँ लहसुन की, दो मिर्च, एक इंच अदरक का टुकड़ा, दो टमाटर। इनका हम कोसली, इनका हम पेस्ट बना लेंगे और मटर को हम कोसली पीस लेंगे। कच्ची मटर है हमारी, तो उसको हमने हल्का सा पीस लिया है। और ये बॉयल किए हुए आलू, गाइस इन आलूओं को आप कट भी कर सकते हैं, बट तोड़े हुए आलू का स्वाद कुछ ज़्यादा अच्छा आता है, जो कि बहुत अच्छा होता है। तो चलिए बनाते हैं। ये देखिए गाइस, हमने पाँच से छः स्पून ऑयल डाला है। ये मस्टर्ड ऑयल है, क्योंकि ये सब्जियाँ मस्टर्ड ऑयल में ज़्यादा अच्छी लगती हैं, तो इनको पकाना बहुत ज़रूरी होता है। अगर आप पकाएंगे नहीं तो इसमें कड़वेपन का फ्लेवर आएगा, इस वजह से इसको पकाना बहुत ज़रूरी होता है। वैसे तो आप इसे किसी भी ऑयल में बना सकते हैं, बट इस ऑयल में बनाने से इसका स्वाद बहुत बहुत टेस्टी आता है। तो देख सकते हैं गाइस, अब इस ये हो चुका है, तो इसमें हम डालेंगे अपना जो मटर पीस कर रखी थी, उसी को हम इसमें डालकर भून लेंगे अच्छे से। और भूनने के में डालेंगे थोड़ा सा नमक, क्योंकि ये नमक डालने से ना मटर अपना पानी छोड़ देगा और जल्दी से पक जाएगा, भुन जाएगा अच्छे से। अब इसमें डालेंगे थोड़ी सी हींग, क्योंकि मटर को भूनते समय हींग डाल देंगे तो इसमें स्वाद बहुत अच्छा आएगा। आप ये देखिए, आप देख सकते हैं इसकी मटर की क्वांटिटी भी कम हो चुकी है और कलर भी चेंज हो गया है। तो ये मटर हमारी भुन के बहुत टेस्टी भुन चुकी है, तो इसको अब निकाल देंगे अलग, निकाल के अलग बर्तन में रख लिया है। अब इसमें हम फिर से ऑयल डालेंगे, तीन से चार स्पून ऑयल फिर से डाला है। अब ये भी मस्टर्ड ऑयल ही है, तो आप इसको भी पकाएं। और इसमें देखिए हम डालेंगे हाफ टेबल स्पून ज़ीरा पाउडर, जीरा, इसको चटकने देंगे अच्छे से। ये देखिए गाइस, हमने हींग डाली है दो से तीन पिंच। ये थोड़े से बेसिक ही मसाले पड़ते हैं, ज़्यादा इसमें नहीं ऐड पर किया जाता है मसाला। ये देखिए जो हमने पीस कर रखा था मसाला, वो भी ऐड कर देंगे इसमें। आप चाहें तो आप लहसुन और प्याज को स्किप कर सकते हैं, उसकी जगह पर आप टोमेटो प्यूरी बढ़ा लें। तो ये देखिएगा इसमें बहुत थोड़े से मसालों से बनकर ये रेडी हो जाती है। अब इसमें हम कुछ मसाले सूखे ऐड करेंगे, ड्राई मसाले, तो जिनमें है हल्दी पाउडर हाफ टेबल स्पून और धनिया पाउडर हाफ टेबल स्पून, ये देखिए गाइस, अब इसमें हम ऐड करेंगे कश्मीरी मिर्च पाउडर, क्योंकि इस इस मिर्च को डालने से ये तीखा भी कम होता है और इससे सब्जी का कलर बहुत अच्छा आता है, क्योंकि अगर हमारी सब्जी दिखने में अच्छी होगी तभी लोग खाना पसंद करेंगे। तो इस वजह से कश्मीरी मिर्च पाउडर हमने डाला है। अगर आप स्किप करना चाहते हैं तो आप स्किप भी कर सकते हैं। तो देख सकते हैं गाइस, भून कर मसाला कितना ज़्यादा यम्मी और कितना अच्छा लग रहा है देखने में। तो अब इसमें हम डाल देंगे अपनी पिसी हुई मटर, जो कि हमने भून कर रखी थी पहले से ही, और इसको भी मिक्स कर लेंगे इसमें। और अब इसमें हम गाइस, इसमें हरी हरी मटर बहुत अच्छी आ रही है, मीठी मीठी, तो उससे ये सब्जियां बनाना बनता है। तो इसमें हम डालेंगे पानी। तो देख सकते हैं जितना हमने मटर लिया था अभी हमने उतना ही पानी ऐड किया है, बट इसकी ग्रेवी आप अपने हिसाब से थिक या पतली रख सकते हैं, जिस हिसाब से आप सब्जी के साथ जिसके साथ भी खाना चाहें, जैसे राइस है, चपाती है, जिसके साथ भी खाना चाहते हैं, जैसी ग्रेवी आपको पसंद है उसी तरह से आप रख सकते हैं। तो देखिए एक कटोरी पहले पानी डाला था, एक कटोरी फिर से हमने पानी ऐड कर दिया है। तो अब ये बॉयल किए हुए जो आलू रखे थे हम वो भी ऐड करेंगे इसमें, और इसको अब हम कुक कर लेंगे। और इसमें अब हम ऐड करेंगे नमक, क्योंकि अभी तक हमने नमक ऐड किया था तो वो मटर के हिसाब से ऐड किया था। अब हम अपनी आलू और ग्रेवी के हिसाब से नमक ऐड करेंगे, तो नमक का ज़रूर ध्यान रखें। और अब इसमें बॉयल आते हुए हम पका लेंगे, कम से कम एक से दो मिनट पकाएंगे, क्योंकि सब चीज़ें हमारी पकी हुई हैं तो इस सब्ज़ी में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। तो ये देखिए बॉयल हो चुकी है सब्ज़ी हमारी अच्छे से, बॉयल आने लगा है, तो इसको एक मिनट के लिए पका लेंगे। ये देखिए गाइस पक चुकी है और आप देख सकते हैं कि इसके ऊपर कलर कितना प्यारा आया हुआ है और ऑयल भी दिखने लगा है। तो इसका मतलब हमारी सब्ज़ी पक चुकी है। तो इसमें हम डालेंगे गरम मसाला और अब डालेंगे हम इसमें हरी धनिया। धनिया हमको ज़्यादा अच्छी लगती है तो इस वजह से थोड़ा सा सब्जी में धनिया हम ज़्यादा ऐड करते हैं, आप अपने हिसाब से ऐड कर सकते हैं। तो चलिए अब हम सर्व करके दिखाते हैं इसको कि हमारी सब्ज़ी कैसी बनी है। तो ये देख सकते हैं गाइस हमारी सब्ज़ी बनकर तैयार है, देखकर मुंह में ऐसे ही पानी आ रहा होगा। तो ये देखिए गाइस, ये बच्चों को भी बहुत पसंद आने वाली है सब्ज़ी, चाहे बच्चे हों या बड़े हों। ये चपाती के साथ या राइस के साथ बहुत अच्छी जाती है। तो ये रेसिपी अगर आप लोगों को पसंद आती है तो प्लीज़ हमें अपने कमेंट ज़रूर बताइएगा और नेक्स्ट बताइएगा कि नेक्स्ट रेसिपी हम आप लोगों के लिए क्या लेके आएँ। तो प्लीज़ अगर हमारी ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो आपको लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर करिएगा। बाय बाय गाइस, मिलते हैं नेक्स्ट डे नेक्स्ट रेसिपी के साथ।